विद्यार्थियों आप देख रहे हैं संजीवनी सीरिस का second last chapter का MCQ जिसको हमने लिया है वैसवी करण और भारती अर्थवैस्ता इसके बाद हम last chapter पर पहुंच जाएंगे चल ये start करते हैं इस तरह से हमने सभी chapters के MCQ complete कर लिये हैं जो आपको 2023 के pre-board और वार्षिक परिक्षा और अर्धवार्षिक परिक्षाओं में देखने को मिलेंगे यहां से MCQ सत परतीशत चल ये start करते हैं पहले प्रस्टन से क्या विशेषता थी तो यह देशों की सीमाओं के अंदर ही सीमित था ये विशेषता थी नेक्स जो कोशन है बहुरास्ट्री कंपनियों किस स्थान पर अपने उद्ध्यों के स्थापित करती है तो यहां पर देखो कि सारे उप्सन सही है उप्रियुक तो सभी जो है इसका right answer हो जाएगा नेक्स कोशन है बहुरास्ट्री कंपनियों के निवेश का सबसे आम रस्ता है तो सबसे आम रस्ता जो है स्थानिय कंपनियों का खाई दना सबसे simple इसका जो नेक्स कोशन है फोर्ड मोटर किस देश की कंपनी तो फोर्ड जो है अमेरिका की कंपनी है इसके वाज़ों Next question है Ford Motors Company का весळों के किपने देशों में प्रसार है तो 26 देशों में इसके branches फैले हुएं इसके company फैली हुई है Next question है भारत के बाजारों में किस देश में बने खिलोनों की भरमार है आप सभी को पता है चाइना प्रोड़क्ट विख्यात है इसके बाद जो next question है अतीत में देशों को जोडने वाला मुख्य माद्यम क्या था तो वो था व्यापार ठीक है next question है उसकी बात करें तो यहाँ पे बरतमान समय में देशों को जोडने वाला मुख्य माद्यम क्या है तो वो है वैस्वी करण नेक्स जो कोशन है उसकी बात करें तो बहुरास्ट्र कमपनियों का सबसे अधिक लाब किसे हुआ है तो सबसे अधिक लाग जो है सहरी छेतर के धनी उबोगताओं को यह option correct नेक्स जो कोशन है संचार प्रदोगी की कार रूप है तो यहाँ पर सारे के सारे आप देख रहे हैं संचार का रूप है तो यहाँ पर अपका D option correct नेक्स जो कोशन है 26 जून 2014 में 20 वेवापार संग्ठन के सदसे देशों की संख्या जो है 160 कब 26 जून 2014 इसके बाद है वेश्वी करण से किस वर्ग को नुक्सान हुआ है तो सबसे ज़्यादा छोटे उत्पादक को तो यहाँ पर जो सी option correct हो जाएगा नेक्स जो कोशन है वेश्वी करण का तत्व है तो वेश्वी करण का तत्व है तो विदेशी निवेश और विदेशी वेपार दोनों है तो A और B दोनों हो जाएगे correct नेक्स जो कोशन외 है इसमें पुछागा है न्या संगत वेशिवी करण तो यहाँ सारे वेशिकंगर का इसलिए आपका D option correct हो जाएगा इसके बाद आते हैं हम next question की टरफ नेक्स जो कोशन इसमें कुछ है गया निमली खित में कौन सी भारती कंपनी नहीं है, तो यहाँ पर कारगिल फूर्ट जो है आपको देखने में लग रही है लेकिन यह जो है भारती कंपनी नहीं है इसके बाद जो next question की बात करें तो यहाँ पार और रोधक का उधारन है तो यहाँ पर जो है आपका D option correct हो जाएगा नेक्स कोशन की बात करें वैस्वी करण का एक बुरा प्रभाव कौन सा है तो बढ़ती प्रतियोगता वह छोटे विनिर्मानों को विनिर्मान करता हो या निर्मान करता हो या उद्धो करता हो को हानी ठीक है तो यह सबसे बड़ा जो है एक बुरा प्रभाव देखने को मिलता है नेक्स जो कोशन है इसमें पूछा गया है विस्व के 26 देशों में प्रसार के साथ विस्व की सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता फूर्ड मोटरस भारत में कब आई तो यह 1995 में जो है भा नेक्स जो कोशन है वर्ष 2017 तक फोर्ड मोटरस ने भारती बाजारों में कितनी कारे बेची तो इसने 88,000 कारे मेज दी थी 2017 तक उसके बाद जो नेक्स कोशन है उसकी बात करें भारती खिलोनों निर्माताओं पर चीनी खिलोनों का क्या प्रभाव पड़ा है तो बहुत ज् लिजन हो जाएगा ताकि जो है आपका क्या हो जाएगा ताकि जो है यहां पर ताकि उत्पादन की लागत कम हो और बहुरास्टी कंपनिया अधिक लाब कमा सके तो यही बहुरास्टी कंपनियों की प्रक्रिया देशवर में इसलिए फैली हुए तो यहां पर जो है क्या है आपका A option जो है करेक्ट हो जाए ताकि उत्पादन की लागत कम हो जाए और जो है बरास्ट कमपनिया अधिक लाब कमा सकें नेक्स जो कोशन है इसमें पुछा गया भारत में केंद्र और राजे सरकारों ने बिदेशी कमपनियों को आकरशित करने के लिए कौन से कदम उठाए हैं तो यहाँ पर जितने भी कदम है यह सारे उठा दिया हो इन्होंने तो यहाँ पर D option करेक्ट हो जाएगा सभी यहाँ जो है अमेरीका के सकल घरेलो उतपाद में क्रिशी का हिस्सा कितना है तो केवल मात्र एक परतीशत इसके बाद जो नेक्स कोशन की बात करें तो निमलिखित में से किस छेत्र ने भारत में वैस्वी करन के कारण लाब नहीं उठाया है तो वो वैस्वी करन केवल एक ही ही कौसे उपाय किए जा सकते हैं तो हमारे जो हैं if जितने वी उपाय है यह न्याय संगत के लिए किया जा सकते हैं उपरूप तो सभी ज्य है आपका सही हो जाए question है इसमें पूछा गया आपसे निम लिखित में कौन सा व्यपार और हुदोगों का लक्षण नहीं है हमारा answer हो जाएगा 20 व्यपार संगठन व्यपार और हुदोगों को बढ़ावा देता है यह उसका लक्षण नहीं है तो यहां पर जो C option है यह इसके बहुरास्टी MNC के नुब में रेन बेक्सी बहुत बड़ा ग्रूप है अपने आप में मेडिकल सेवाएं देता है एसीन पेंट्स का नाम सुना होगा हर घर में हर घर में खुसियां सजाए ऐसे कुछ करके उसका इरटाइज आता है टाटा मोटर्स का नाम अपने सुन रखा तो उपरुक तो सभी MNC कंपनिया ने बहुरास्टी कंपनियों में सामिल है भार सरकार ने उदारी करन की प्रक्रिया किस वर्ष प्रारंब की थी तो 1991 में उन्होंने प्रारंब कर दी उसका जो जाएगा इसके बात करें एक कंपनी जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्र नत्वा स्वामित रखती है वो बहुरास्टी कंपनिया कहलाती है इसके बात करें घहरिलू बाजार में बहुरास्टी कंपनियों का आगमन किसके लिए हानिकारक सिद हो सकता है त पडुनों की करेगा इसको बोलते हैं हम निवेश ठीक है इन्वेस्टमेंट यानि कि यह ऑपशन करेक्ट हो जाएगा भुडाश्ट्र के था राटीं हो कि यह इसको विदेशी निवेश कैते हैं एंवेशा से तक真的 की कि बात इसका बाद में भारत सरकार दोरा वयापार औरोधों को तथा प्रती बंधों को हटाने की परिक्रिया जो है उधारी करण कहलाती है इसको जो next question है इसमें पुछा गया सरकार दोरा आयात होने वाली वस्तू की संक्या सीमित करना कहलाता है उसको बोलते हैं कोटा कोटा मतलब रिजर्व कर लेना यह option इसको जो next question है इसमें पूछा गया है आयात पर प्रतिबंद के रूप में कुछ कर लगाया जाए तो उसे क्या कहते हैं तो उसको हम बोलते हैं वया पार औरो धक तो यहाँ पर यह option correct हो जाएगा वैस्वी करण को संभव बनाने वाले कारक कौन से हैं तो यहाँ पर सारे के सारे संभव बनाने के लिए उत्तरदाई हैं बाकी आप अपने notes जरूर डाउनलोड कर लेना यहाँ पर जो सूचना दी गई है इसको आप देख सकते हैं